Hi everyone, welcome to the YouTube channel of Aurous Academy. मेरा नाम है himanshu mamtani और हम लोग पढ़ रहे हैं Solid State. Solid State के पहले दो लेक्चर आ चुके हैं, ये तीसरा लेक्चर है। वो दोनों लेक्चर में हम लोगों ने बात कर रखी है यूनिट सेल्स के बारे में, packing के बारे में, वॉइड्स के बारे में। अगर आपने पहले वो नहीं देखे हैं तो वो देख के आइएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आज हम पढ़ने जा रहे हैं आयनिक सॉलिड्स के बारे में, राइट। तो लेट्स स्टार्ट। तो अगर हम लोग आयनिक सॉलिड्स की बात करें तो हमें पता है अगर आयंस हैं तो हमारे पास कैटायन भी होंगे और एनायन भी होंगे। Cations are positively charged and anions are negatively charged. Generally ऐसा देखा गया है कि आयनिक कंपाउंड में जो एनायन है वो बड़ी साइज का होता है, ओके, और कैटायन जो है वो छोटी साइज का होता है। तो कैटायंस जो हैं वो वॉइड स्पेसेस को ऑक्यूपाई करना चाहते हैं और जो हमारे एनायंस है क्योंकि वो बल्कि हैं, वो बड़े हैं, तो वो क्या करते हैं, वो लैटिस बनाते हैं, राइट। तो आइए कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। तो सबसे पहला एग्जाम्पल है हमारे पास, आप इसको मान लीजिए हमारे पास एक तरीके से ये स्क्वायर वॉइड है, है ना, और इन जनरल मान लीजिए हमारे पास चार स्पीयर हैं और ये जो चार स्पीयर हैं ये बड़े जो हैं दीज आर नेगेटिवली चार्ज्ड, ये बड़े स्पीयर्स आर नेगेटिवली चार्ज्ड। तो ये जो नेगेटिव चार्ज स्पीयर्स हैं, या मैं कह दूं मेरे एनायंस हैं, जो कि एक लैटिस बना रहे हैं, उसमें कैटायन को आके बैठना है। ये जो छोटा सा एटम है ये क्या हो गया, ये जो छोटा सा आयन है उसको हम बोल देते हैं ये एक कैटायन है। तो कैटायन ये रहा, यहाँ पे ये रहा, यहाँ पे ये रहा। अब अगर मैं आपसे पूछूं कौन सा अरेंजमेंट आपको अच्छा लग रहा है, तो आप कहेंगे कि ये कैसे पता करें, तो through electrostatic force of attraction और रिपल्शन। अगर मैं नेगेटिव और नेगेटिव की बात करूं, क्या वो चिपकना चाहेंगे? ऑब्वियसली नहीं, वो लोग दूर रहना चाहेंगे। वहीं नेगेटिव और पॉजिटिव की बात करूं तो आपस में चिपकना चाहेंगे, राइट। तो सबसे पहले हम लोग इस एग्जाम्पल की बात करते हैं। यहाँ पे आप देखिए नेगेटिव और नेगेटिव एक दूसरे को टच करें, नेगेटिव नेगेटिव टच कर रहे हैं, नेगेटिव नेगेटिव टच कर रहे हैं, नेगेटिव और पॉजिटिव टच ही नहीं कर रहे हैं, तो इससे स्टेबिलिटी कहाँ आएगी, राइट। तो ये जो है this is an unstable arrangement. मेरे को ऐसा अरेंजमेंट नहीं चाहिए, आयनिक सॉलिड में ऐसा अरेंजमेंट मिल ही नहीं सकता, राइट। अब दूसरे टाइप का अरेंजमेंट देखते हैं, तो आप देखिए नेगेटिव नेगेटिव एक दूसरे को टच कर रहे हैं, नेगेटिव, तो ये थोड़ा सा अच्छा नहीं लग रहा हमको। पर यहीं नेगेटिव और पॉजिटिव एक दूसरे को टच करने लग गए, तो यहाँ पर नेगेटिव नेगेटिव में भी रिपल्शन है और नेगेटिव पॉजिटिव में भी क्या है, अट्रैक्शन है। तो बेसिकली ये दोनों एक दूसरे को कंपनसेट कर देते हैं। तो ये अरेंजमेंट को मैं मान लेता हूँ इट इज़ डिसेंट, है ना, इट इज़ डिसेंटली स्टेबल। हाँ, अच्छा तो ऐसा होगा कि ये दोनों टच ही ना करें, जैसे कि ये है, ये दोनों अगर एक दूसरे को टच ही नहीं करें तो बेस्ट ही है, है ना, हर जगह मेरे को अट्रैक्शन मिल रहा है।
नेगेटिव नेगेटिव एक दूसरे को टच ही नहीं कर रहे, नेगेटिव और पॉजिटिव टच कर रहे हैं, which is attraction, negative positive attraction. तो ये सबसे स्टेबल अरेंजमेंट है, राइट। तो बेसिकली हम ऐसा कह रहे हैं कि हमारे पास एक ऐसा स्क्वायर अरेंजमेंट था, मान लीजिए इसमें मेरे को एक एटम को भेजना है, तो मेरे को जो ये सॉरी आयन को भेजना है, जब मैं इस आयन को भेजूंगा तो वो आयन जो है मिनिमम टच तो करना ही चाहिए, वरना स्टेबिलिटी नहीं आएगी, है ना। या ये आयन जो है थोड़ा और बड़ा हो जाए, ये ऐसे बड़ा हो जाए और इसको डिस्टॉर्ट कर दे, राइट, जैसे कि यहाँ किया है, तो these two are stable, right. इसके बाद कुछ भी होगा वो स्टेबल होगा, है ना। यहाँ पर जैसे मैं ये जो आयन है इसको थोड़ा और छोटा रखता तो थोड़ा कम डिस्टॉर्शन होता, है ना, तो वो भी स्टेबिलिटी वहां से अचीव हो जाती, राइट। तो बेसिकली हम लोग बात कर रहे हैं आर प्लस और आर माइनस के रेशियो की, है ना। लेट अस से जो हमारा कैटायन है उसको आप आर सी लिखना चाहें, कुछ लोग आर प्लस भी लिखते हैं, कुछ लोग छोटा आर भी लिखते हैं, राइट। और अगर मैं एनायन की बात करूं तो एनायन को आप आर ए लिखना चाहें, आर माइनस लिखना चाहें या कैपिटल आर लिखना चाहें। मैं प्रेफर करता हूं छोटा आर और बड़ा आर। छोटा आर जो छोटा हमारा आयन है जो कि कैटायन है उसकी रेडियस है, कैपिटल आर जो है वो है रेडियस ऑफ एनायन जो कि बड़ा है। So this makes life easy, है ना। तो हम लोग यहाँ पे कैलकुलेट करना चाह रहे हैं आर बाय आर, राइट। अगर हम आर बाय आर की वैल्यू की बात करें तो वो हर वॉइड के लिए अलग-अलग होगा, which we are going to discuss, है ना। पर आपको ये समझ में आ गया कि यहाँ पर आर बाय आर की जो वैल्यू है ये हमारे पास क्रिटिकल या मिनिमम वैल्यू है, है ना। दिस वैल्यू इज मिनिमम, इससे तो ज़्यादा ही चाहिए, है ना, क्योंकि आर जो है हमारा कैटायन है उसकी रेडियस इससे ज़्यादा ही चाहिए, तो इससे ऊपर कुछ भी चलेगा। This is the minimum value और हम ये कैलकुलेट कर सकते हैं, राइट। तो आइए एक एक करके वॉइड्स की बात करते हैं। सबसे पहले हम लोग टू डी में बात कर रहे हैं, तो टू डी में हमारे पास हो सकता है ट्रायंगुलर वॉइड, जो कि हमने देखा था हेक्सागोनल closed packing में, राइट। तो ये एक ट्रायंगुलर वॉइड है। ट्रायंगुलर वॉइड ये तीनों मान लेते हैं हम, जो भी है बड़ी साइज होती है वो हमारे क्या है, एनायंस हैं, इनकी रेडियस है कैपिटल आर, और बीच में जो वॉइड है उस वॉइड में मैंने बिठा दिया है कैटायन, ठीक है। तो अगर हम लोग उस कैटायन की बात करें तो वो कैटायन जब बैठा होगा तो क्या ये तीन एनायंस को टच कर रहा होगा? That means cordination number of the cation is three, right. कोई भी चीज जब एक ट्रायंगुलर वॉइड में बैठेगी तो उसका cordination number 3 होगा। This is the first thing. Next I want to calculate the R by R ratio, छोटा R by capital R ratio. तो हम लोग कैसे निकालें? तो इट इज प्रिटी सिंपल। अगर आप यहाँ पर इसको देखें, ये ट्रायंगल को, राइट, तो ये जो है ये तो रेडियस है हमारे पास कैपिटल आर, और यहाँ पर ये जो हमारी हाइपोटेन्यूज है उसको ध्यान से देखते हैं तो ये बेसिकली ऐसा कुछ है। ये तो आर मिल गया, ये 90 डिग्री है, और यहाँ से यहाँ तक अगर आप देख रहे हैं तो बेसिकली मेरा एक ये एटम और ये एटम एक दूसरे को टच कर रहे हैं, तो क्या ये जो डिस्टेंस है ये कैपिटल आर और ये स्मॉल आर, राइट। तो यहाँ से मेरे को पता चल गया कि मैं अगर आर प्लस आर कॉस का कंपोनेंट ले लूँ तो मेरे को यहाँ आर मिल जाएगा। और ये एंगल कितना है भाई, ये एक इक्विलेटरल ट्रायंगल था तो ये ओवरऑल 60 डिग्री था, तो ये इसका बाइसेक्टर है, दिस इज 30 डिग्रीज। तो मैं यहाँ से सीधे सीधे बोल सकता हूँ R plus R cos 30 is basically R, capital R, right. या आप ऐसा बोलना चाहें कि cos 30 is basically base by hypotenuse, it's the same thing, है ना। तो यहाँ से हम लोगों को R plus R by R की वैल्यू मिल जाएगी 1 by cos 30 which is 2 by root three. तो मैं यहाँ से क्या देख सकते हैं आप, 1 प्लस आर बाई आर की वैल्यू मिल जाएगी which is 2 by root three minus one. यहाँ से जब आप आर बाई आर की वैल्यू निकालते हैं तो वो आती है 0.155, राइट। मतलब अगर कैटायन को एक ट्रायंगुलर वॉइड में बैठना है तो आर बाई आर की मिनिमम वैल्यू 0.155 तो होनी चाहिए, राइट। उससे ज़्यादा होगा तो चलेगा, उससे कम नहीं चल रहा है ना, क्योंकि रिपल्शंस डोमिनेट करने लग जाएंगे। तो R by R value for a triangular void is 0.155। Next जो हम वॉइड की बात कर रहे हैं जो कि है एक स्क्वायर वॉइड। स्क्वायर वॉइड आया था हमारा स्क्वायर packing में, ट्रायंगुलर वॉइड आया था hexagonal packing में, राइट। अब मेरे को यहाँ पर कैटायन को देखना है, तो ये जो कैटायन बीच में बैठा है ये कितने एटम्स को टच कर रहा है, कितने आयंस को टच कर रहा है, 4 आयंस को, तो उसका cordination number is 4, राइट। तो cordination number तो हमेशा हमें तुरंत आ ही जाना चाहिए देख के, राइट। अब अगर मैं इस ट्रायंगल की बात करूं, आप देखिए यहाँ पर हमारे पास एक राइट एंगल ट्रायंगल है, तो ये रहा मेरा राइट एंगल ट्रायंगल। इस राइट एंगल ट्रायंगल को ध्यान से देखते हैं तो ये जो चीज़ है, this is capital R, this is capital R, this is capital R, this is capital R. तो ये समझ में आया, ये तो टू आर हो गया, ये भी टू आर हो गया। और अगर हाइपोटेनस की बात करें तो यहाँ से ये तो आर दिख रहा है, ये भी आर दिख रहा है, और ये जो छोटा है, छोटा स्फीयर की डायमीटर टू आर हो गई, तो ये दिख रहा है मेरे को two R plus two R. बस अब मैं क्या लगा दूं, पाइथागोरस थ्योरम लगा दूं तो two R whole square plus two R whole square is equal to two R plus two R का होल स्क्वायर, राइट। फोर में कॉमन निकालूं, ये तो शायद आ जाएगा एट आर स्क्वायर, और यहाँ से फोर बाहर निकाला तो ये आ गया आर प्लस आर का होल स्क्वायर, राइट। तो ये तो काफ़ी इजी हो गया, root two R is equal to R plus R. यहाँ से मैं देख सकता हूँ root two is equal to R plus R by R, और I can say यहाँ से आर बाई आर की वैल्यू आएगी root two minus one which is point four one four. इसका मतलब क्या समझ में आया कि अगर एक कैटायन को स्क्वायर वाइड में बैठना है जो कि एनायंस ने बनाया है, तो आर बाई आर की minimum value, again I am repeating this word minimum value, ये मिनिमम वैल्यू है, इसके ऊपर हो सकता है, नीचे not possible, right. Next, next है tetrahedral void. तो I hope आप लोगों को याद है tetrahedral void बनता कैसे है, नीचे तीन एटम्स है और ऊपर एक एटम है, राइट। यहाँ पे हम लोग बात कर रहे हैं आयंस की, तो नीचे तीन एनायंस है, है ना, और ऊपर भी एक एनायन है। यहां से जो tetrahedral void बनेगा बीच में, उसमें जाके बैठा है मेरा कैटायन, राइट। तो अगर आप देखें यहाँ पर तो ये tetrahedral ज्योमेट्री ऐसी होती है, है ना। मान लीजिए कि जो हमारा वॉइड है बीच में कहीं है, वो है ओ, तो ये रहा ओ। आप देखिए यहाँ पर ए बी सी डी, ये सारे के सारे हमारे टेट्राहाइड्रन के कॉर्नर्स हो जाएंगे, राइट। अब मैं अगर यहाँ पे कोई सा भी एक सेगमेंट ले लूँ, लेट से ओ ए बी ले लेता हूँ, है ना, मैं ये वाला ले लेता हूँ, तो मेरे को पता है यहाँ पर ये जो वैल्यू है ये टोटल ओ ए की वैल्यू है ना। अगर आप इसको विजुअलाइज कर पा रहे हो तो यहाँ पर ऊपर एक एटम है, यहाँ पर एक ऐसे एटम है, तो ये जो ओ ए है ये क्या है, this is R plus R. देखिए ओ ए क्या है, R plus R, O B क्या है, आर प्लस आर. और अगर मैं यहाँ से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करूं तो ये तो कहाँ मिल रहा है, आर पे ही मिल रहा है, राइट। तो क्या बोल दूं यहाँ से, ये हो गया sine theta by two is equal to perpendicular which is R divided by R plus R, right. और थीटा कितना होता है टेट्राहेड्रन में, I hope आप सबको पता है, थीटा इज 109 डिग्रीज 28 मिनट्स और I can say 109.5 degrees. तो यहाँ पर जब मैं ये वैल्यू डालता हूँ तो यहाँ पर देखिए जब मैं ये वैल्यू डालूंगा तो ये आ जाएगा sine of 109.5 divided by 2 is equal to R by R plus R. तो यहाँ से आप small r by capital R की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं और वो वैल्यू आती है 0.225, है ना। कैलकुलेटर की मदद लगेगी। साइन 109.5 बाई 2 निकालने के लिए आप निकाल के देखिएगा, आर बाई आर की वैल्यू आती है 0.225। फिर से ये मिनिमम वैल्यू इससे ज़्यादा हो सकती है, इससे कम नहीं हो सकती, right. I hope this derivation is clear. Next octahedral void की बात कर रहे हैं। तो octahedral void क्या होता है, मैंने आपको बताया था, एक ट्रायंगल नीचे वाले प्लेन में ऐसा, एक ट्रायंगल ऊपर वाले प्लेन में ऐसा, राइट। नीचे तीन एटम्स और ऊपर भी तीन एटम्स, है ना। फॉर एग्जाम्पल आप इसमें विजुअलाइज करें तो ये तीन एटम और पीछे की तरफ ये ऐसा बन रहा होगा। तो बीच में जो बना है आप देखिए, ये जो बीच में एटम बैठा है, कौन सा कलर ले लें, ब्लैक ले लेते हैं। तो ये जो बैठा है this is our octahedral void. Interestingly, क्या आपको ये स्क्वायर वॉइड जैसा नहीं लग रहा है? अगर आप स्क्वायर वॉइड को ध्यान से देखिए, थोड़ी देर पहले हमने स्क्वायर वॉइड पढ़ा, स्क्वायर वॉइड में क्या था, चार एटम्स एक प्लेन में, राइट, और बीच में वॉइड है। अब आप कहेंगे सर यहाँ पे चार एटम्स थोड़ी एक प्लेन में, यहाँ पे तो तीन एटम्स या तीन आयंस एक प्लेन में और तीन आयंस दूसरे प्लेन में है। नहीं, मैं आपको दिखाता हूँ। अब ये मान लीजिए कि मेरे पास ये और ये ट्रायंगल ऐसे हैं, तो ये बीच में मेरे को क्या मिलेगा, octahedral void मिलेगा। मेरे को यहाँ पर बीच में इन दोनों के एग्जैक्टली बीच में क्या मिलेगा, octahedral void मिलेगा। और जब ये octahedral void मिलेगा, अब मैं इसको अलग तरीके से पकड़ रहा हूँ, ठीक है, मैं इसको इस तरीके से पकड़ रहा हूँ। अगर अब आप यहाँ ध्यान से देखें तो एक, दो, तीन और चार, ये दोनों एटम्स आपको दिख रहे होंगे, उसी के पीछे दो हैं, एक ऊपर और एक नीचे, ऐसा लग रहा है, राइट। तो ये एक्चुअली कैसा लग रहा है, ये एक्चुअली ऐसा लग रहा है कि ये चार एटम्स ऐसे हैं, एक ऊपर बैठा है और एक एटम नीचे है, राइट। तो ये एक्चुअली स्क्वायर वॉइड ही है, है ना, क्योंकि अंदर जो वॉइड बनने वाला है वो तो स्फेरिकल होना चाहिए। तो actually octahedral void and square void exactly have the same R by R ratio. बस अंतर इतना है, स्क्वायर वॉइड टू डी में होता है, octahedral void थ्री डी में होता है, राइट। तो आर बाई आर की वैल्यू भी निकाल लेते हैं इसमें। अब क्योंकि स्क्वायर वॉइड और octahedral void सेम है तो आर बाई आर की वैल्यू क्या हो जाएगी, पॉइंट फोर वन फोर, है ना। Again this is the minimum value, right. Next हम बात करते हैं आखिरी type of void, that is a cubical void. Cubical void हमको सिर्फ और सिर्फ simple cubic में मिलता है।
तो ये वॉइड कैसा बना है? बेसिकली हमारे पास ऐसा एक simple cubic है ना, पीछे भी एटम्स हैं ऐसे, राइट। तो यहाँ पर जब आप देखेंगे इस कॉर्नर से इस कॉर्नर के बीच में एग्जैक्टली हम लोगों को बॉडी सेंटर, आप मान लीजिए उसका सेंटर होगा, वहाँ पर एक वॉइड मिलता है and that void is basically cubical void. ठीक है, cubical void I basically get in a simple cubic unit cell. तो क्योंकि मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ एक डायगोनल की, बॉडी डायगोनल की, तो मेरे को पता है जो हमारी बॉडी डायगोनल है उसकी लेंथ क्या है, रूट थ्री ए है, राइट। और अगर मैं इस बॉडी डायगोनल की बात करूं तो आप यहाँ से देखिए root three A is actually equal to two R plus two R, है ना। हमारे पास ये और ये एनायन है और ये कैटायन है। ऑल्सो अगर मैं यहाँ पे बॉन्ड लेंथ की बात कर लूँ, सॉरी अगर ये डिस्टेंस की बात कर लूँ तो ये डिस्टेंस कितना है, ए है, and that A is actually two capital R, right. तो मैं यहाँ से क्या कर सकता हूँ, आर बाई आर की वैल्यू निकाल सकता हूँ। मैं इन दोनों को डिवाइड कर देता हूँ तो आ जाएगा root three is basically equal to R plus R by R. तो यहाँ से आर बाई आर की वैल्यू आ जाती है root three minus one, which is actually equal to point seven three two. इसका मतलब अगर आर बाई आर की वैल्यू पॉइंट सेवन थ्री टू या उससे ज़्यादा होगी तो क्यूबिकल वॉइड मिलेगा। क्लियर? तो ये हमने जो सारे टाइप के वॉइड्स देखे उनको यहाँ एनलिस्ट किया गया है, है ना। अगर मैं टू डी की बात करूं तो टू डी में हमारे पास एक ट्राइगोनल वॉइड होता है और एक स्क्वायर वॉइड होता है। बाकी tetrahedral, octahedral और क्यूबिक थ्री डी में होता है। अब आगे कहीं पर भी मैं बोलूँगा, सपोज करिए कि कैटायन tetrahedral void में जाके बैठा है, तो आपको सीधे समझ में आना चाहिए कि cordination number उसका फोर होगा। octahedral में जाके बैठा है, आपको समझ में आना चाहिए उसका जो cordination number है वो सिक्स होगा, राइट। अगर एक क्यूबिकल वॉइड में जाके बैठा है, अच्छा हमने यहाँ देखा नहीं, यहाँ पर जो एटम, यहाँ पर जो हमारे पास वॉइड है इसका cordination number क्या हो जाएगा, it's coordination number would be eight, क्योंकि ये जो आठों एटम्स है कॉर्नर्स पे उन सबको टच कर रहा होगा, इजंट it. तो ये सारी बातें अब आपको पता होनी चाहिए। क्लियर? तो आप देख लीजिए ये हमने प्रूफ कर रखा है। पॉइंट वन फाइव फाइव से ज़्यादा है तो ट्रायंगुलर वॉइड है, पॉइंट टू टू फाइव से ज़्यादा है तो tetrahedral void है। इसलिए हम एक रेंज बना देते हैं कि अगर ट्रायंगुलर वॉइड की बात करें, देखिए ट्रायंगुलर वॉइड में हमने बोला था R by R should be greater than equal to पॉइंट वन फाइव फाइव और आर बाय आर जब इससे ज़्यादा हो जाता है टू टू फाइव से तो, तो tetrahedral हो जाएगा। तो ट्राइगोनल की रेंज क्या हुई? पॉइंट वन फाइव फाइव से लेके पॉइंट टू टू फाइव ठीक है? tetrahedral की क्या हो गई? पॉइंट टू टू फाइव से पॉइंट फोर वन फोर क्योंकि पॉइंट फोर वन फोर से ज़्यादा हो गया तो तो octahedral void हो जाएगा थ्री डी में टू डी में स्क्वायर वॉइड हो जाएगा राइट? और अगर पॉइंट सेवन थ्री टू से ज़्यादा होती है वैल्यू अंटिल वन तो हमको मिलता है क्यूबिकल वॉइड। क्लियर? बाकी आखिरी में ये बोला गया कि अगर आर बाय आर की वैल्यू वन है, भाई दोनों ही सेम साइज के हैं कैटायन और एनायन, तो हम लोगों को क्या मिल जाएगा? एक परफेक्ट fcc मिल जाएगा या hcp मिल जाएगा, दोनों मिल सकते हैं। तो I hope आपको ये सारी बातें समझ में आ गई होंगी। अब हमसे यहाँ पे सिंपल सिंपल सवाल भी पूछे जा सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल दिस, उसने कहा है कि हमारे पास ए प्लस है और बी माइनस है, दोनों की रेडियाई दे रखी है, पूछ रहा है cordination number बताओ। तो ये कैसा सवाल है? तो बहुत ही सिंपल सवाल है, आपको बस आर बाई आर की वैल्यू निकालनी है। आर बाई आर की वैल्यू निकालेंगे तो 88 बाय 200 आएगी, विच इज पॉइंट फोर फोर। और अगर ये वैल्यू पॉइंट फोर फोर है तो ये किस किस के बीच में है? पॉइंट फोर वन फोर और पॉइंट सेवन थ्री टू के बीच में। और इसके बीच में क्या होता है? octahedral void होता है। अगर octahedral void है तो cordination number कितना हो गया? छः हो गया, है ना। यहाँ पे इन्हें स्पेसिफाई नहीं किया है कि ये टू डी में बात कर रहा है या थ्री डी में, तो आंसर कैन बी सिक्स और it could be a square void as well, depending upon the dimension we can change the answer, right. तो जो स्क्वायर वॉइड है उसके लिए हो जाएगा चार, octahedral void है तो उसके लिए हो जाएगा छः। क्लियर? नेक्स्ट, तो अब हमने क्या किया, हमको नेचर में जितने भी आयनिक सॉलिड्स मिले सबको देखा, उनके आर बाई आर की वैल्यू कैलकुलेट करी, और जैसे ही आर बाई आर की वैल्यू आ गई तो उससे समझ गए कि अच्छा ये octahedral void में होगा या tetrahedral void में होगा, और एक्सपेरिमेंटली उससे मैच कर लिया। ठीक है, तो हमारे सिलेबस में कुछ आयनिक सॉलिड्स हैं जिनके स्ट्रक्चर हमको याद होने चाहिए। The first type of structure is rock salt type structure और NaCl type structure. आइए बात करते हैं। तो अगर हम लोग NaCl type structure की बात करें तो आप देखिए यहाँ पर Cl माइनस जो है वो बनाता है fcc, है ना। अगर मैं यूनिट सेल की बात करूं तो fcc है, packing की बात करूं तो सीसीपी packing है। ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है। सीसीपी बताया था मैंने आपको, सीसीपी तो packing है, यूनिट सेल क्या है? fcc है।
राइट। और अगर सी एन ए प्लस की बात करें तो एन ए प्लस ऑक्यूपाई करते हैं ऑल octahedral voids. ऐसा कैसे पता चला? तो बेसिकली मैं आपको डेटा बता देता हूँ, आर बाई आर की वैल्यू जो है करीब पॉइंट फाइव टू आती है, है ना। Radius of N A plus by radius of C L minus is point five two. क्या याद करना है, नहीं करना है? आपको ये याद करना है कि जो सी एल माइनस है वो एफ सी सी बनाएगा और एन ए प्लस जो है वो octahedral void में बैठेगा। क्लियर? तो यहाँ से सबसे पहले तो मैं इफेक्टिव नंबर ऑफ एटम्स निकाल लेता हूँ या इफेक्टिव नंबर ऑफ आयंस निकाल लेता हूँ। तो अगर हम लोग सी एल माइनस की बात करें, भाई एफ सी सी है तो एफ सी सी में तो चार चाहिए, और अगर मैं बात करूं एन ए प्लस की, वो ऑक्यूपाई कर रहे हैं octahedral voids, all octahedral voids. तो आपको ये पता है octahedral voids are the same number of the number of atoms. तो यहां से भी समझ में आ गया कि N A plus is actually four. इसका मतलब मैं ये बोल सकता हूं कि अगर मेरे पास सिर्फ एक यूनिट सेल है तो उस एक यूनिट सेल में मेरे को चार एन ए सी एल के मॉलिक्यूल मिलेंगे, राइट। देख लीजिए, क्योंकि Z की वैल्यू क्या है, दोनों की चार आ रही है, तो एक यूनिट सेल में मेरे को चार एन ए सी एल के मॉलिक्यूल मिलेंगे। क्लियर? cordination number की बात करते हैं तो cordination number क्या होगा? अगर मैं cordination number Cl की बात करूं, coordination number of Na plus की बात करूं, तो हमने cordination number की डेफिनेशन पढ़ी कि एक एटम बाजू में कितने एटम्स को छू रहा है, राइट। पर अब तो आयंस की बात कर रहे हैं, तो यहां पे बोलेंगे कि एक कैटायन कितने एनायंस को छू रहा है, वैसे ही एक एनायन कितने कैटायंस को छू रहा है, ये उसका cordination number होगा। क्लियर? तो देखते हैं इस फिगर के थ्रू। तो मैं अगर बात कर लूं, ये मेरे पास face center है और face center पे कौन है, सी एल माइनस है, जैसे कि आप देख भी पा रहे हैं, है ना। तो सी एल माइनस की बात करूं तो सी एल माइनस कितनों को छू रहा है, इसको छू रहा है। ये क्या है, ये एन ए प्लस, एक एन ए प्लस, दो एन ए प्लस, तीन एन ए प्लस, चार एन ए प्लस, ये तो आपको इसके प्लेन में दिख गए। और एक नीचे बॉडी सेंटर पे होगा, क्योंकि एन ए प्लस क्या octahedral voids को ऑक्यूपाई कर रहा है और octahedral voids edge center as well as body centre पे होता है। और cordination number जब भी निकालते तो एक packing में निकालते हैं, राइट। तो अगर नीचे है तो ऊपर भी होगा, है ना। तो अगर मैं इस रेड आयन की बात करूं तो ये छह आयंस को छू रहा है, तो cordination number of C L minus is six. Coordination number of N A plus निकालू क्या? अरे निकालने की जरूरत नहीं है, N A plus octahedral void में बैठा है, मैंने बताया octahedral void में कोई बैठेगा तो उसका cordination number सिक्स होगा, तो cordination number is six, right. इसलिए एन ए सी एल को हम लोग six is to six type structure भी बोलते हैं।
ठीक है, अगर कभी आपको ऐसा लिखा हुआ मिल जाए तो six is to six type का मतलब है दोनों का cordination number छः और छः है। ये नंबर ऑफ एटम्स नहीं है, ये cordination number. तो six is to six type structure. बाकी अगर आप जानना चाहें कि नहीं सर इससे देख के बताओ, तो इससे भी अपन बता सकते हैं एन ए प्लस का cordination number. तो ये इसको ही ले लेते हैं जो बॉडी सेंटर पे है, है ना। ये जो बॉडी सेंटर पे है आप देखिए, ये एक दो, ऊपर तीन, नीचे चार, आगे पाँच, पीछे छः, राइट। तो इसका भी cordination number सिक्स है। तो अब आपको मेरी बातों पे यकीन हो गया होगा, है ना। C L minus F C C occupy, F C C lattice points पे बैठा है और N A plus octahedral voids में जाके बैठा है। इतनी बात क्लियर है। तो ये तो सिंपल सिंपल बात हुई Z की और cordination number की। अब बात करते हैं density की और packing फ्रैक्शन की, ठीक है। तो वैसे अगर इस डायग्राम को अगर आप ध्यान से देख रहे हो तो यहाँ से एक चीज़ और मैं निकाल सकता हूँ। आप देखिए ये एक edge length है, है ना। अब अगर इस edge length को ध्यान से सोचें तो क्या हो रहा है, ये ऐसा है, बीच में ये जो येलो कलर है ये किसका कलर है, येलो या एन ए प्लस है ये बेसिकली बीच में, और कॉर्नर्स में हमारे पास सी एल माइनस है ऐसा। ये हमारी edge length है, दिस इज ए, राइट। तो अगर मैं ए और आर में रिलेशन निकालना चाहूं तो क्या आप देख सकते हैं दिस इज कैपिटल आर, है ना, दिस इज कैपिटल आर, और ये जो डिस्टेंस है ये टू स्मॉल आर हो गया, है ना। फिर से मैंने आर किसकी रेडियस मानी है, एन ए प्लस की जो छोटा है, और कैपिटल आर जो है वो मैंने मानी है सी एल माइनस की रेडियस। अग्रीड। तो अगर ए की बात करें तो यहाँ से आप देख पा रहे हैं कि A is actually equal to two R plus two R, two छोटा R plus two capital R. Clear? लिख लेते हैं इस बात को, A is actually equal to two R plus two R, है ना, या आप कहना चाहें R plus R comes out as A by two. ये क्वेश्चन काफ़ी कॉमन है, है ना, स्टेट के एग्जामों में या बिट सेट में ऐसा पूछ सकते हैं कि कैटायन की रेडियस सौ है, टोटल edge length पाँच सौ है, तो एनायन की रेडियस बताओ, है ना। बस आपको two R plus two R is equal to A use करना है। तो आइए density की बात कर लेते हैं। Density Z into M by N A into A cube, right. M किसका लिखूंगा भाई, पूरा एन ए सी एल का लिखूंगा। टोटल आयंस मैंने एक यूनिट सेल में देख लिए चार है, एन ए पता है और ए मेरे को यहाँ से आइडिया लग गया है, राइट। तो ये सारी वैल्यू सब्सटीट्यूट करके मेरे को density of this unit cell मिल जाएगी, राइट। नेक्स्ट बात करते हैं packing फ्रैक्शन की।
तो what is packing fraction? It is basically the volume of the atoms, और I can say the volume of the ions which are present inside divided by the volume of the unit cell. तो कैसे निकालें भाई? Z तो हमको पता ही है जो कि 4 है, है ना। अब इसको अलग-अलग, अगर हमारे पास एटम्स होते तो मैं डायरेक्टली लिख देता Z into four by three pi R cube divided by A cube, पर यहाँ पर ऐसा नहीं लिखूंगा। क्यों? क्योंकि मेरे पास कैटायन और एनायन जो हैं उनकी रेडियस अलग-अलग है, ठीक है। तो हम दोनों को अलग-अलग कर लेते हैं। अगर मैं Na plus की बात करूं तो Na plus का नंबर भी 4 है, Cl minus की बात करूं तो उसका नंबर भी 4 है। तो packing efficiency would be four by three pi, let us say R of Na plus का क्यूब इंटू 4, राइट। ये हटा देता हूं, plus four by three pi R C L minus का क्यूब, ये भी 4 थे, डिवाइडेड बाय ए क्यूब, और ए का रिलेशन आपको ये पता है, राइट। यहाँ पे मैंने आपको बताया Na plus कितने थे, Na plus भी 4 थे और Cl minus भी 4 थे। तो इस तरीके से आप packing फ्रैक्शन इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं if the data is given to you, right. Packing fraction थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है बच्चों के लिए कैलकुलेट करने के लिए, पर अगर आपको ये रिलेशन पता है तो आप इजीली ये काम कर सकते हैं। इंटरेस्टिंगली ऐसा देखा गया है, देखिए अभी तक मैंने आपको बताया कि Na plus जो है वो OV में बैठता है और Cl minus जो है वो fcc में बैठता है। तो क्योंकि हमने हमारा यूनिट सेल ऐसा माना था, राइट, पर अब ऐसा हो सकता है कि आप यूनिट सेल को ऐसा ना मान के ऐसा मान लो, है ना, क्योंकि ये तो इनफाइनाइटली क्या हो रहा है, रिपीट हो रहा है। आप कह दो कि नहीं ये मेरा यूनिट सेल है, तो इट्स द सेम थिंग, ये पर्पल कलर का मेरा यूनिट सेल है, राइट। अगर ये मेरा पर्पल कलर का यूनिट सेल हो गया तो, तो थोड़ा सा अंतर हो गया। अब यहां पर मैं बोलूंगा कि एक्चुअली Na plus जो है वो fcc बना रहा है और जो मेरा Cl minus है वो octahedral void में बैठा है। तो चाहे ऐसा लिख दूं चाहे ऐसा लिख दूं, दोनों सही है, है ना। कोई इसको यूनिट सेल मान रहा है, कोई इसको यूनिट सेल मान रहा है, एक ही बात है, ठीक है। तो अगर मैं NaCl की बात करूं, NaCl टाइप स्ट्रक्चर जिसे MX टाइप स्ट्रक्चर भी बोलते हैं या AB टाइप स्ट्रक्चर भी बोलते हैं, उसमें हमारे पास कैटायंस और एनायंस की आप एक तरीके से कह सकते हैं पोजीशन एक्सचेंज हो गई है। कहना सही बात नहीं है, है ना, पर क्योंकि ऐसा कर रहे हैं इसलिए ऐसा स्टेटमेंट आपको लिखा हुआ मिल जाएगा कि Na plus की पोजीशन पे Cl minus बैठ गया, Cl minus की पोजीशन पे Na plus बैठ गया। अरे बात वो नहीं है, बात यह है कि कभी इस यूनिट सेल को ले लिया, कभी इस यूनिट सेल को ले लिया। तो both of these are correct, right. This was NaCl type structure. Next हम बात करते हैं CsCl type structure. तो अगर मैं सीजियम और Cl minus का आपको रेशियो बताऊं तो ये भी approximately Cs plus by Cl minus approximately point nine three के आसपास आ रहा है, और पॉइंट सेवन थ्री टू से ज़्यादा होगा तो क्यूबिकल वॉइड मिलेगा। तो एक्चुअली यहाँ पर हम यही देखते हैं कि Cl minus occupy the corners और I can say simple cubic lattice points, है ना। ये तो स्टाइल में लिख दिया मैंने, एक्चुअली क्या है, सारे कॉर्नर्स में है। और वहीं पे मैं बात करूं C S plus की, तो C S plus is present at the body centre, right. जैसे पहले बात करी थी उसको ही कर लेते हैं। अगर Cl minus की बात करूं, Z की बात करूं, टोटल है एट और प्रेजेंट है कॉर्नर्स पे, तो कंट्रीब्यूशन हो गया वन बाई एट, तो Cl minus हो गया एक। Na plus की बात करूं तो they are present at the body centre, तो वो भी एक है, है ना। तो अगर हम लोग एक यूनिट सेल में बात करें तो एक यूनिट सेल में हम लोगों को सिर्फ और सिर्फ एक C S C L unit, C S C L का मॉलिक्यूल ही मिलेगा, है ना। गलती से यहाँ पे मैंने Na plus लिख दिया, this is actually C S plus, right. Coordination number की बात करते हैं तो cordination number of Cl minus और coordination number of C S plus. तो C S plus तो body centre पे है, body centre पे कौन सा वॉइड होता है, क्यूबिकल वॉइड, और क्यूबिकल वॉइड का cordination number क्या है, आठ है, राइट। तो this is eight. Cl minus का क्या है, तो वो भी एट है। ये कैसे पता करते हैं हम, तो बेसिकली ये Cl minus है, है ना, और Cl minus एक C S plus को छू रहा है इस क्यूब में, और ये जो Cl minus है ये कितने क्यूब्स में होगा, आठ क्यूब्स में होगा। तो हर एक क्यूब में एक एक C S plus को छू रहा है, तो टोटल कितनों को छू रहा है, ओवरऑल वो भी आठ को छू रहा है, right. Coordination number of Cl minus is also eight. अरे क्या कर दिया, तो इसे क्या बोलेंगे, इसे बोलेंगे eight is to eight type compound, right. पिछला वाला जो कंपाउंड था वो था six is to six type compound, यह है eight is to eight type compound. ये आपको क्लियर होना चाहिए, ठीक है। cordination number आना चाहिए, जेड निकालना आना चाहिए। अब मैं अगर इनके रिलेशन की बात करूं तो जैसा मैंने पीछे कैलकुलेट किया था, यहाँ पे आप देख लीजिए ये बीच में सी एस प्लस है, ये तीनों एटम्स एक दूसरे को टच कर रहे हैं, तो रिले-, रिलेशन क्या हो जाएगा, the body diagonal which is root three A is actually equal to two R plus two R, right. Also if I talk about a normal edge length, है ना, अगर आप इस edge length की बात कर रहे हैं तो ये दोनों एक दूसरे को टच कर रहे हैं, तो यहाँ से मैं क्या कह सकता हूँ, two capital R is actually equal to A, right. तो इन दोनों से आप सारे रिलेशन निकाल सकते हैं, आपको आर और आर सारी चीजें पता चल जाएंगी। क्लियर? पर क्योंकि हम लोगों को दोनों को साथ में रिलेशन चाहिए तो आप इस रिलेशन को ध्यान दीजिए, root three A is equal to two R plus two R, right. फिर वही सारी बातें कर लेते हैं, आइए density की बात कर लेते हैं। तो density is Z into M, वो तो C S C L type structure है, divided by N A into A cube. A का रिलेशन हमने निकाल लिया, जेड की वैल्यू वन है, तो density आ गई, राइट। packing फ्रैक्शन की बात करें तो हमारे पास दोनों ही एक एक है, एक कैटायन एक एनायन, तो क्या लिखूंगा, one into four by three pi R of C S plus का क्यूब, जिसे छोटा आर बोल रहा हूँ, plus one into four by three pi C L minus का cube, right, divided by A cube. Clear? तो यहाँ से आपको ए का भी रिलेशन पता है, तो आप यहाँ से packing फ्रैक्शन भी कैलकुलेट कर लेंगे इजीली। नेक्स्ट, तो जैसे हमने ये C S C L type के स्ट्रक्चर की बात करी और N A C L type structure की बात करी, N A C L था six is to six type और C S C L हो गया eight is to eight type, है ना। N A C L में छह कैटायंस छह एनायंस को छू रहे हैं, छह एनायंस छह कैटायंस को छू रहे हैं। C S plus C S C L में आठ कैटायंस आठ एनायंस को छू रहे हैं, आठ एनायंस आठ कैटायंस को छू रहे हैं। तो बात ऐसी है, अगर मैं प्रेशर अप्लाई करूं, प्रेशर अप्लाई करने पे क्या होता है, आयंस पास आएंगे, आयंस पास आएंगे तो मैं six is to six type compound को eight is to eight type compound में कन्वर्ट कर सकता हूं। ठीक है, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। क्या बोल रहा हूं मैं, on increasing pressure six is to six type compound can be converted to eight is to eight type compound, right. और वहीं पे मैं अगर टेम्परेचर इंक्रीज कर दूं तो भाई टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे तो पार्टिकल्स तो एक दूसरे से दूर भागना चाहेंगे, तो मैं उल्टा काम कर सकता हूं, eight is to eight type compound को six is to six type compound में कन्वर्ट कर सकता हूं।
राइट। तो बेसिकली आपको यहाँ से ये समझ में आया, प्रेशर इंक्रीज करने पे cordination number इंक्रीज करेगा, टेम्परेचर इंक्रीज करने पे cordination number डिक्रीज करेगा, दैट्स इट, है ना। कोई आपसे पूछ ले कि क्या इफेक्ट हो रहा है तो आप सीधे सीधे इस बात का जवाब दे सकते हैं। फाइन। एक और इंटरेस्टिंग बात बताता हूं, cordination number का रेशियो है ना, लेट अस से cordination number का रेशियो ए और बी का एक्स इज टू वाई है, तो जो जेड का रेशियो है वो इसका ऑपोजिट होगा, that will be Y is to X. ठीक है, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। अगर ये रेशियो वन इज टू वन है तो ये भी वन इज टू वन है, अगर ये रेशियो वन इज टू टू है तो ये टू इज टू वन होगा, राइट। ये फोर इज टू एट है तो ये एट इज टू फोर होगा, ये आप अभी देखेंगे, है ना। तो this is a very important thing which you should remember. जो cordination number और जेड हैं वो इनवर्सली रिलेटेड होते हैं, ऐसा कहा जाता है। तो ये पढ़े हमने दो टाइप के स्ट्रक्चर, NaCl और CsCl, दोनों किस टाइप के थे, AB टाइप या MX टाइप, दोनों एक एक है ना, तो आप कह सकते हैं वो AB टाइप या MX टाइप के स्ट्रक्चर थे। नेक्स्ट हम पढ़ने जा रहे हैं फ्लोराइड टाइप स्ट्रक्चर। तो फ्लोराइड टाइप जो स्ट्रक्चर है इसमें आप देखिए हमारे पास है सी ए प्लस टू और एफ माइनस। तो जो सी ए प्लस टू है आप देखिए वो क्या बना रहा है, वो fcc बना रहा है, या मैं बोल दूं सी सी पी packing बना रहा है, और एफ माइनस ऑक्यूपाई कर रहा है सारे tetrahedral voids को। ठीक है, तो यहां से आपको पता चल गया Z की value Z of C A plus two is actually four है ना, and Z of F minus is eight. क्यों? क्योंकि tetrahedral voids are double the number of atoms, right. तो ये हो गया आठ। तो इफेक्टिवली आपको क्या मिल गए, चार सी एफ टू के मॉलिक्यूल्स मिल गए, है ना। तो अगर मेरे पास एक यूनिट सेल है तो एक यूनिट सेल में मेरे को चार सी एफ टू के मॉलिक्यूल्स मिलेंगे। क्लियर? नेक्स्ट cordination number की बात करते हैं। Coordination number of C A plus two and coordination number of F minus. तो एफ माइनस कहाँ बैठा है, टीवी में बैठा है, और कोई भी चीज जो टीवी में बैठती है, टीवी बोले तो tetrahedral void, cordination number चार होता है। अगर चार है तो सी ए प्लस टू कितना होगा, अभी अभी बताया। अगर ये रेशियो देखें आप तो ये रेशियो क्या है, this ratio is four is to eight, तो ये रेशियो क्या हो जाएगा, एट इज टू फोर हो जाएगा, राइट। तो coordination number of C A plus two is actually eight and coordination number of F minus is four. Clear? तो इसे आप बोलना चाहो तो eight is to four type compound भी बोल सकते हो, पर यूजुअली नहीं बोला जाता, राइट। तो हमको एक ये बहुत इंपॉर्टेंट बात समझ में आई, हमने Z की वैल्यू निकाल ली और cordination number की वैल्यू निकाल ली। density की बात करें तो Z जो कि है चार इंटू मास ऑफ जो भी चीज़ है, फॉर एग्जांपल सी एफ टू बन गया यहाँ पे, है ना, N A into A cube.
तो अब बात करनी है ए की, तो ए कैसे पता करें? तो एफ माइनस जो है वो tetrahedral void में बैठा है। तो अब आप याद करिए हमने बात कर रखी है एक बॉडी डायगोनल की fcc में, है ना। यहाँ पे एटम नंबर वन है, यहाँ पे एटम नंबर टू है, यहाँ पे मिलता है मेरे को ओवी, यहाँ पे मिलता है मेरे को टीवी, राइट। तो ये है टीवी। तो बेसिकली क्या हो रहा है, ये एटम और ये जो टीवी है, ये टीवी में जो भी आके बैठेगा वो एक दूसरे को टच करेगा। आप इस एटम को एनायन वन मान लो, है ना, और यहाँ पे मान लो कि कटायन बैठा है। तो एक्चुअली जब मैं इन दोनों के सेंटर्स को जोड़ूँगा, है ना, तो एक्चुअली मेरे को ऐसा कुछ मिलेगा। ये मेरा एनायन और ये मेरा कैटायन। और अगर इस पूरे की बात करें तो आपको पता है this length is actually root three A and the distance between the atom and the tetrahedral void is actually root three A by four, isn't it? तो यहाँ पर आपको समझ में आया आर प्लस आर की वैल्यू आ गई root three A by four, ठीक है। तो आपको यहाँ पे भी रिलेशन मिल गया आर और आर में, ठीक है, आर आर और ए में। नेक्स्ट packing फ्रैक्शन, तो भाई सेम है। अब I hope आपको ये सारी बातें क्लियर हो गई होंगी। packing फ्रैक्शन कैसे निकालूँगा, सी ए कितने हैं, सी ए चार हैं, तो four into four by three pi R C A plus two का क्यूब प्लस एफ कितने हैं, आठ हैं, तो four eight into four by three pi R of F minus का cube divided by A cube. Clear? तो this was fluorite type structure. Fluorite type structure का जो फॉर्मूला है वो ए बी टू टाइप का होता है, है ना। This is of the type A B two. जैसे कि हमें यहाँ क्या मिला, सी एफ टू मिला, राइट। चार सी ए और आठ फ्लोरीन, तो सी एफ टू। तो फ्लोराइट का ही उल्टा होता है एंटी फ्लोराइट। अगर ये ए बी टू है तो वो हो जाएगा ए टू बी, है ना, ये ए बी टू वो ए टू बी। तो बात कर लेते हैं, this is actually A B two type structure, right. और अगर मैं यहाँ पे बात कर लूँ ओ टू माइनस की और बात कर लेता हूँ एन ए प्लस की, तो यहाँ पे आप देखिए ओ टू माइनस ऑक्यूपाई कर रहा है एफ सी सी पोजीशंस को और एन ए प्लस ऑक्यूपाई कर रहा है ऑल टीवीज को, है ना। This is exactly opposite. वहां पे क्या था, सी ए प्लस टू जो कि क्या था, कैटायन, वो एफ सी सी बना रहा था, यहाँ पे एनायन एफ सी सी बना रहा है, इसलिए तो एंटी बोल दिया, उसका एकदम उल्टी चीज है, राइट। जेड की वैल्यू निकालते हैं, Z of O two minus is F C C बोले तो चार, है ना, Z of N A plus which actually should be double, तो ये हो गया आठ। तो क्या आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, यहाँ पे बेसिकली मेरे को मिलेंगे चार एन ए टू ओ के मॉलिक्यूल। तो बेसिकली एक यूनिट सेल में चार एन ए टू ओ के मॉलिक्यूल मिले, right. Next cordination number, O two minus coordination number N A plus.
Na plus कहाँ बैठा है? टीवी में बैठा है, तो ये चार है भाई, ये फोर इज टू एट था तो क्या ये एट इज टू फोर होगा? Again the same thing, right. तो यहाँ पे मिल जाएगा मेरे को eight is to four type compound. यहाँ पर भी सारी चीजें सेम है, आर प्लस आर की value root three A by four है, क्योंकि स्ट्रक्चर में तो कोई चेंज नहीं हुआ ना, बस वहाँ पर कैटायन की जगह एनायन आ गया है, राइट। बाकी सारी चीजें तो सेम ही, R plus R is root three A by four. Density, packing fraction एकदम सेम तरीके से हम कैलकुलेट कर सकते हैं, कर सकते हैं ना आप, डेफिनेटली कर सकते हैं। तो ये हो गया एंटी फ्लोराइड टाइप का स्ट्रक्चर। नेक्स्ट हम बात करेंगे Z N S। Z N S के दो स्ट्रक्चर होते हैं, एक बोलते हैं वुर्जाइट टाइप स्ट्रक्चर और एक होता है जिंक ब्लेंड या ब्लेंड टाइप स्ट्रक्चर, ठीक है। तो पहले हम देख रहे हैं वुर्जाइट टाइप स्ट्रक्चर। तो वुर्जाइट टाइप स्ट्रक्चर में जो Z N plus two है और एस टू माइनस है, उनका नंबर सेम है, राइट। अगर मेरे को सेम नंबर का चाहिए तो या तो octahedral void में बिठा दूँ या हाफ tetrahedral void में बिठा दूँ, राइट। तो यहाँ पर एस टू माइनस जो है वो hcp में बैठता है, और अगर मैं सारे के सारे octahedral void में बिठाऊँगा तो सेम नंबर होगा, पर एक्चुअली octahedral void में नहीं बैठता, ये हाफ ऑफ tetrahedral वॉइड्स में बैठता है, हाफ ऑफ टीवी, है ना। तो अगर मैं नंबर की बात करूँ तो एस टू माइनस का नंबर कितना हो गया, जेड का, ठीक है। इसकी वैसे बहुत ज़्यादा बात करी नहीं जाती है। Z of S two minus is actually equal to H C P, तो छः, Z of N A plus, N A plus क्यों बोल दिया, Z N plus two, it is half of T V, तो हाफ ऑफ टी वी, टी वी कितने होते हैं इसके डबल, तो ये भी कितने आ गए सिक्स। तो अगर मैं बात करूँ तो मेरे को छः जेड एन एस मॉलिक्यूल मिल रहे हैं इन वन यूनिट सेल, है ना। अगेन density की बात कर लें तो density is Z into M by N A into A cube नहीं बोलूँगा क्योंकि यहाँ पे ये हेक्सागन है, है ना, तो वॉल्यूम ऑफ हेक्सागन वो मैंने आपको सिखा रखी कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो this is V, Z is actually six, this is mass of Z N S, and and packing fraction if you want to calculate तो दोनों का नंबर सिक्स है, तो six into four by three R of Z N plus two का cube plus six into four by three pi R of S two minus का cube divided by volume of the unit cell, right. तो इस तरीके से आप packing फ्रैक्शन भी कैलकुलेट कर सकते हैं, राइट। अब हम ब-, आगे बढ़ते हैं जेड एन एस के दूसरे स्ट्रक्चर पे, which is blende type structure.
तो जो ब्लेंड टाइप स्ट्रक्चर है वो भी एग्जैक्टली सिमिलर है। देखिए रेशो जो है वन इज टू वन का ही है, है ना। तो वहां पर क्या किया, hcp लिया और हाफ ऑफ टीवी ले लिया, यहाँ पे सीसीपी ले लेंगे, बात तो एक ही है, है ना, दोनों ही closed packing है। तो यहाँ पे जो एस टू माइनस है वो बेसिकली fcc बोल दूं या सीसीपी packing है, और जो जेड एन प्लस टू है वो हाफ ऑफ टीवी। तो again if I calculate the number, the number of S two minus would actually be 4 and the number of Zn plus 2 would be half of the tetrahedral voids. Tetrahedral voids are actually the double, double in number. तो यहाँ पे मेरे को ये वैल्यू मिल जाएगी 4। तो अगर मैं एक यूनिट सेल की बात कर लूँ तो एक यूनिट सेल में मेरे को 4 ZNS के मॉलिक्यूल मिलेंगे, 4 ZNS molecule, right. बाकी density और packing फ्रैक्शन जो है पिछली तरीके से ही हम देख सकते हैं। Density is Z into M of ZNS divided by NA, क्योंकि अब मैं क्यूब पे आ चुका हूँ, है ना, तो ए क्यूब लिख दूंगा। और packing फ्रैक्शन में आप four into four by three pi of क्या, R of Z N plus two का cube exactly same plus four into four by three pi R of S two minus का cube divided by A cube, ये लिख सकते हैं। तो आपको packing फ्रैक्शन भी मिल जाएगा। क्लियर? तो ये बात बहुत सिंपल हो गई। cordination number की भी बात कर लेते हैं। चलिए, coordination number of S two minus और coordination number of Z N plus two. भाई जेड एन प्लस टू कहाँ बैठा है? जेड एन प्लस टू बैठा है टीवी में, और जो भी टीवी में बैठता है उसकी वैल्यू 4 होती है, राइट। cordination number की रेशो देखो यहाँ पे फोर इज टू फोर था, तो ये भी फोर इज टू फोर ही आएगा, राइट। तो again this is four is to four type compound. क्या मैं ऐसा कह सकता हूं अगर मैंने प्रेशर इंक्रीज किया तो four is to four type compound six is to six type compound में या eight is to eight type compound में कन्वर्ट हो सकता है? तो ये आपको क्लिक करना चाहिए, right. Four is to four type compound को, four is to four type compound को आप कन्वर्ट कर सकते हो into six is to six type और eight is to eight type through applying pressure. Pressure increase करने पे ये काम हो जाएगा। टेम्परेचर इंक्रीज करने पे होगा क्या? नहीं नहीं, टेम्परेचर इंक्रीज करने पे तो cordination number डिक्रीज करता है, राइट। आइए अब हम बात करते हैं डायमंड की, है ना, the most expensive thing which we know of, मतलब नॉट जरूरी नहीं है, पर हाँ अगर हम डायमंड की बात करें तो हम लोग ऐसा सोचते हैं कि डायमंड बहुत एक्सपेंसिव है तो इसकी density बहुत अच्छी होनी चाहिए, इसका packing फ्रैक्शन बहुत अच्छा होना चाहिए, राइट। आइए देखते हैं। बात ऐसी है कि जो ZNS है उसका ही स्ट्रक्चर और डायमंड का जो स्ट्रक्चर है वो सिमिलर है। जेड एन एस में हमने बोला था S two minus F C C बना रहा है और जेड एन प्लस टू जो है वो हाफ ऑफ टी वी में बैठा है। पर एक्चुअली डायमंड जो है, डायमंड भी सेम ही है भाई। डायमंड क्या है, कार्बन है ना। तो यहाँ पर इंटरेस्टिंगली कार्बन ही fcc बना रहा है और कार्बन ही टीवी में बैठा है, है ना, हाफ ऑफ टीवी। तो अगर हम लोग यहाँ पर ध्यान से सोचें तो Z की वैल्यू क्या हो गई भाई। अब Z अलग-अलग कैलकुलेट करने की जरूरत ही नहीं है, सभी तो कार्बन है। तो Z of diamond is actually, एक यूनिट सेल ले लूँ, है ना, यूनिट सेल में जो Z की वैल्यू है, कार्बन fcc, fcc बोले तो 4, tetrahedral void 4, क्योंकि हाफ है तो टोटल Z की वैल्यू हो गई 8, Z की वैल्यू 8 हो गई। density निकाल लें, density हो जाएगी Z into M by N A into A cube, right. Z की वैल्यू 8, मास ऑफ कार्बन पता है, एन ए पता है, ए निकाल लेंगे, है ना। अगर हम लोग रिलेशन की बात करें तो जैसे जेड एन एस में हमने बोला था कि ये टीवी में बैठा है, भाई टीवी का तो मैंने डेरिवेशन करके दिखाया है आपको। देखो ये टीवी में था ना, ए बी टू में भी क्या था, टीवी में था, tetrahedral void में था। तो यहाँ पे हमने क्या बोला था, आर प्लस आर की value is root three A by four. This is applicable to Z N S as well, है ना। मैं यहाँ पे जेड एन एस जो कि ब्लेंड टाइप स्ट्रक्चर है उसमें भी ये कह सकता हूँ कि R of Z N plus two plus R of S two minus is actually equal to root three A by four. क्या हो गया, this is root three A by four. पर भाई जेड एन और एस टू माइनस को तो दोनों कार्बन से रिप्लेस कर दिया है, तो क्या मैं बोल दूँ R C plus R C is actually equal to root three A by four, और through this I get R C as root three A by eight. Carbon की जो रेडियस है वो root three A by eight आ गई, तो packing फ्रैक्शन भी आ जाएगा। Packing fraction is basically the number of atoms which are present inside, which is actually 8 into four by three pi R cube. R किसका लिख लें, आर सी लिख लेते हैं, डिवाइडेड बाय ए क्यूब। <clears throat> तो ए कैसे लिख लूं, ए को लिख लूंगा eight R C by root three, ठीक है। तो यहाँ पे आप इसको सब्सटीट्यूट कर दें, जो packing फ्रैक्शन आता है अप्रॉक्सीमेटली point three four, point three five के आसपास आता है।
भाई हम तो सोच रहे थे अगर डायमंड इतना एक्सपेंसिव है तो तो packing बहुत अच्छी होनी चाहिए थी, पर नहीं है, है ना। packing जो है वो सिर्फ और सिर्फ 0.34% है, राइट। डायरेक्टली सवाल पूछे जाते हैं कि जो डायमंड है उसका packing फ्रैक्शन बता, इट इज 0.34 या 34%, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो ये सारे स्ट्रक्चर हैं किसी का भी आप cordination number निकाल सकते हो, जेड का नंबर निकाल सकते हो, density and packing fraction easily calculate कर सकते हो। These were the important compounds. अब कुछ स्ट्रक्चर्स हैं, कुछ कंपाउंड्स हैं जो हमें अगर याद हो जाए तो बहुत अच्छी बात है, वरना हमको जो एग्जाम में वो बता ही देगा कि ये, ये, ये इस टाइप की packing जो भी हमारा कैटायन है वो या तो सीसीपी बना रहा है या hcp बना रहा है, और ये भी बता देगा जो दूसरे आयंस हैं वो या तो टीवी में प्रेजेंट है या ओवी में प्रेजेंट है। फॉर एग्जांपल दीस, है ना, जैसे कोरंडम टाइप स्ट्रक्चर की बात करूं तो उसमें O two minus H C P पे बैठता है, hcp पोजीशंस ऑक्यूपाई करता है, तो Z of O two minus कितना हो जाएगा, hcp बोले तो 6 and Z of A L plus three, भाई octahedral voids कितने हो जाएंगे, सेम नंबर विच इज 6, तो ए एल प्लस थ्री जो है टू थर्ड, तो two by three into six which is four. तो अगर मैं फॉर्मूला देखूं तो बेसिकली ए एल हो गए 4, है ना, चार ए एल प्लस थ्री है और छः ओ टू माइनस है। तो ओवरऑल यहाँ पर जो हमारे पास फॉर्मूला बता बना simplest formula that is A L two O three. तो कोरंडम टाइप स्ट्रक्चर जो है, कोरंडम में एक्चुअली बोला ही एल टू ओ थ्री को जाता है, तो कोरंडम टाइप स्ट्रक्चर जो होगा उसमें जो हमारा ओ टू माइनस है वो hcp बनाएगा और जो भी हमारा कैटायन है वो two third of octahedral voids पे प्रेजेंट होगा, ठीक है। अगर ये डेटा गिवन है तो आपको ये निकालना आना चाहिए, राइट। नेक्स्ट अगर रूटाइल टाइप स्ट्रक्चर की बात करें तो वापस से ओ टू माइनस का जेड एन कित-, सॉरी जेड कितना है, Z of O two minus is six, Z of T I plus four, वो कह रहा है half of tetrahedral voids, sorry half of octahedral voids, तो ये छः थे, ये इसका आधा थ्री, राइट। तो फॉर्मूला क्या हो गया, टी आई प्लस फोर हमारे पास तीन हो गए और छः ओ टू माइनस हो गए, है ना। आप हर जगह देख रहे हैं चार्ज तो बैलेंस हो ही रहा है। <clears throat> तो ये भी बात एक बहुत इंपॉर्टेंट है कि कोई भी आयनिक सॉलिड हो जाए, जो चार्ज है नेट चार्ज जीरो ही होगा, या मैं कह दूं total positive and total negative charge हमेशा सेम ही होना है। यहाँ पे ये प्लस ट्वेल्व और माइनस ट्वेल्व, तो ये बन गया T I O two type structure, right. इसे बोलते हैं रूटाइल, इसका नाम ही रूटाइल है, है ना। तो रूटाइल टाइप स्ट्रक्चर हो गया ए बी टू टाइप, ये है ना, ये हो गया A two B three type, right. Next type के structure spinal and reverse spinal या इनवर्स स्पाइनल। तो अगर हम बात करें तो O two minus F C C में है, तो जेड की जो वैल्यू है that is F C C बोले तो चार, A L plus three is half of octahedral voids. अगर ये चार था तो octahedral voids सेम चार होंगे, उसका हाफ, तो half of four which is two. And Z of M G plus two, M G plus two बैठा है one eighth of tetrahedral voids, तो ये अगर चार थे तो tetrahedral voids would be double in number which is eight, तो दिस इज वन। तो यहाँ से हमको फॉर्मूला मिला, आप देखिए एक एम जी प्लस टू है, दो ए एल प्लस थ्री है और चार ओ टू माइनस है। तो M G A L two O four, M G A L two O four, right. ये हमारा फॉर्मूला बन गया स्पाइनल टाइप स्ट्रक्चर का। ये आप A B two C four भी बोल सकते हो इसको, है ना। रिवर्स स्पाइनल की बात करें तो O two minus F C C बना रहा है, तो Z of O two minus is four, Z of F E plus three, one eighth of T V, T V तो डबल थे, मतलब ये आठ थे, ओ वी चार थे, तो one eighth of eighth is one plus one fourth of fourth four, तो ये हो गया two, and Z of M G plus two, तो एम जी प्लस टू है one eighth of tetrahedral voids which is one by eight into eight which is one. तो यहाँ पे फॉर्मूला क्या बना, यहाँ पे फॉर्मूला बना एम जी प्लस टू एक है, दो एफ ई प्लस थ्री है और चार ओ टू माइनस है। So the formula becomes M G F E two O four, right, M G F E two O four, ठीक है। दिस इज इनवर्स स्पाइनल या रिवर्स स्पाइनल का स्ट्रक्चर फॉर्मूला, है ना। स्ट्रक्चर तो हमको याद ही नहीं करना। परवोक्साइड टाइप स्ट्रक्चर, अगर हम लोग इसमें बात करें ओ टू माइनस, तो O two minus is present at the F C C, not F C C, sorry, face centres पे। तो फेस सेंटर्स होते हैं छः, कंट्रीब्यूशन है one by two, the value is three. If we talk about, ये एल प्लस थ्री नहीं होता, it is T I plus four. अगर हम लोग टी आई प्लस फोर की बात करें, there is only one body centre, so the value is one. And if we talk about calcium plus two, it is present at eight corners, contribution is one by eight, so the value comes out as one. तो मेरे पास सी ए प्लस टू वन है, टाइटेनियम प्लस फोर भी वन है और ओ टू माइनस थ्री है, तो formula comes out as C A T I O three. इसे हम कहते हैं परवोक्साइड टाइप स्ट्रक्चर का फॉर्मूला, राइट। और ए बी सी थ्री, ठीक है। तो ये हमने बात कर ली सारे टाइप के आयनिक सॉलिड्स की। अब हम आ जाते हैं कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पे।
तो जो पहला क्वेश्चन है वो 2020 का है। उसने हम लोगों को एक यूनिट सेल दे रखा है, उसने हमें कैटायन और एनायन की पोजीशन बता रखी है और कुछ सवाल पूछे गए हैं। This is multiple correct question. तो जो सबसे पहली बात है, मैं z की वैल्यू निकाल लेता हूँ। तो z of m and z of x। M कहाँ पे है? M आप देखिए, ये exactly this position is basically face center, तो दो फेस सेंटर्स पे है, तो two into one by two the value is one. And if we talk about x, वो edge center पे, चार edge center पे कंट्रीब्यूशन वन बाय फोर। तो ये फॉर्मूला क्या बन जाएगा यहाँ से, एम एक्स टाइप फार्मूला बन गया, right. So the first part is correct. Secondly वो कह रहा है कि एम और एक्स की डिफरेंट कोऑर्डिनेशन ज्योमेट्री है। कोऑर्डिनेशन ज्योमेट्री अलग होने का मतलब cordination number भी अलग अलग है। पर अगर z की वैल्यू, z का जो रेशियो है वन इज टू वन है, तो क्या cordination number का भी रेशियो वन इज टू वन होना चाहिए? और अगर वो भी वन इज टू वन है तो cordination number सेम है, मतलब डिफरेंट ज्योमेट्री नहीं है, सेम ज्योमेट्री है। सो दिस इज इनकरेक्ट, ठीक है, तो बी इनकरेक्ट हो गया। Thirdly, the ratio of M X bond length to the cubic unit cell edge length is point eight six six, ये पूछा गया है। तो ये करने के लिए देखिए, ये तो packing है, है ना, उनने हमको एक यूनिट सेल दिया है, मैं थोड़ा सा इसका यूनिट सेल चेंज करना चाह रहा हूँ ताकि मैं विजुअलाइज अच्छे से कर पाऊँ। तो मान लो मैं अपने यूनिट सेल को ऐसा मान लेता हूँ, है ना, इसको मैंने ये वाली जो लेयर है, लेटस से ये लेयर वन थी, ये लेयर टू है, ये लेयर वापस से वन आ गई, तो यहाँ पे मैं लेयर टू बनाना चाह रहा हूँ। तो एक्चुअली मेरे को यहाँ पे मिल जाएगा एक एटम ऐसा, एक एटम ऐसा, एक यहाँ, एक यहाँ, राइट। अब मैं अपना यूनिट सेल इसको मान लेता हूँ, इस पार्ट को। तो अगर मेरा ये यूनिट सेल हो गया, मैं कोई सा भी यूनिट सेल मान सकता हूँ, मेरे को उसमें कोई इशू नहीं है, राइट। packing जो है बस वो रिपीट करनी चाहिए। तो अगर आप इसको ध्यान से देखें तो जो मेरा यूनिट सेल है वो बॉडी सेंटर हो गया है ना, यहाँ पे ये देखो ये बॉडी सेंटर हो गया, और ये जो सारे एटम्स हैं ये कॉर्नर्स पे हैं, ठीक है। तो अगर मेरे पास एक बॉडी सेंटर पे एक कोई दूसरा आयन है और कॉर्नर्स पे दूसरे आयन है, तो क्या ये क्यूबिकल वॉइड का एग्जाम्पल हो गया, है ना। तो एक्चुअली हमारे पास क्या है, मैं इसको नेक्स्ट पेज पे बना लेता हूँ। तो मैं इसको ऐसा मान सकता हूँ, ये आयन, ये आयन और बीच में एक और आयन, तो वही बात हो गई क्यूबिकल वॉइड के लिए। तो two R plus two R is actually equal to root three है, राइट। एंड वी नो कि यहाँ पर ये जो दोनों एटम्स है ये टच कर रहे हैं, ठीक है, ये जो दोनों एटम्स है कॉर्नर्स के, ये दोनों एक दूसरे को टच कर रहे हैं, तो क्या मेरे को ये भी पता है two R is actually equal to A, है ना। तो दोनों का रेशियो निकाल लूँ तो R plus R by R का रेशियो आ जाएगा रूट थ्री, राइट। तो यहाँ से मेरे को आर बाय आर की वैल्यू मिल जाएगी root three minus one which is one point seven three two minus one which is point seven three two, right. क्या ये हमसे पूछा गया है? हाँ, आयनिक रेडियाई का रेशियो पूछा गया है पॉइंट फोर वन फोर, ये तो गलत है, है ना। और साथ ही साथ उसने हमसे एम एक्स बॉन्ड लेंथ, अच्छा एम एक्स की बॉन्ड लेंथ क्या हो जाएगी, ये बॉन्ड लेंथ है, तो बेसिकली हमसे वैल्यू पूछी गई है टू ए, सॉरी ए की, not two A, just A divided by M X bond length. ओहो सॉरी, ये गलती कर दी। वो पूछ रहा है हमसे ratio, ratio of M X bond length, है ना, डिवाइडेड बाय द रेडियस। तो एम एक्स की बॉन्ड लेंथ क्या है, आप यहाँ पे देखिए, ये हमारे पास एम है, एम कॉर्नर में था नहीं, तो ये एम है, ये एक्स है, ये एक्स है, राइट। तो बस ये सीधी सीधी बात हो गई, इन दोनों के बीच की डिस्टेंस कितनी हो गई, है ना, this distance is actually equal to R plus R divided by A की वैल्यू पूछी गई। तो आर प्लस आर की वैल्यू अभी अभी मैंने निकाली, R plus R is basically equal to root three A by two, है ना। तो ये वैल्यू हो गई root three A by two divided by A, तो ए उड़ा दिया, we will get root three by two. और रूट थ्री होता है वन पॉइंट सेवन थ्री टू, तो one point seven three two divided by two is actually zero point eight six six, correct है ना। तो यहाँ पर ये जो स्टेटमेंट है थर्ड वाला, ये भी करेक्ट है। तो A and C are correct, right. तो ये बड़ा अच्छा सवाल था ट्वेंटी ट्वेंटी का। Moving on to the next question, तो कह रहा है consider an ionic solid M X with N A C L type structure, construct a new structure whose unit cell is constructed from the unit cell of mx following the sequential instructions given. Neglect the charge balance. तो सबसे पहले तो हमारे पास N A C L type structure था, है ना। तो N A C L type structure में क्या होता है, एक fcc बना ले और दूसरा octahedral void में बैठे। या तो ऐसा हो सकता है या तो ऐसा हो सकता है, मैंने आपको बताया था NaCl के केस में जो एनायंस और कैटायंस हैं वो या तो एनायन को आप fcc ले लो या कैटायन को आप fcc ले लो, राइट। तो दिस इज fcc। अब इन दोनों में से कुछ भी हो सकता है, ये मेरे को पता चलेगा इसके बेसिस पे। तो remove all the anions except the central one. Central one मतलब बॉडी सेंटर पे, मतलब बॉडी सेंटर पे कौन प्रेजेंट है? एनायन प्रेजेंट है। तो एनायन बॉडी सेंटर पे प्रेजेंट है और बॉडी सेंटर पे क्या होता है? octahedral void होता है, राइट। तो मेरे को समझ में आ गया कि एक्चुअली ऐसा कोई केस है, है ना। ये मेरे को सबसे पहले इसके थ्रू पता चला। तो मैं लिख लेता हूँ एक एक करके। एम कहाँ कहाँ प्रेजेंट था? फेस सेंटर्स पे प्रेजेंट था और कॉर्नर्स पे प्रेजेंट था। और एक्स माइनस जो है, एम प्लस और एक्स माइनस मान लेते हैं, तो ये जो एनायन है वो कहाँ प्रेजेंट था? octahedral वॉइड्स, मतलब edge center और बॉडी सेंटर, राइट। तो उसने कहा remove all the anions X except the central one, तो बॉडी सेंटर को रहने दिया, edge center से उड़ा दिया, right. Second instruction, replace all the face centres M by anions X. तो ये जो फेस सेंटर्स थे ये उड़ा दिए और एक्स माइनस को एक्चुअली प्लेस कर दिया face center में, right. Third instruction, remove all the corner cations M. बेचारे एम से तो सब हटाए जा रहे हैं, तो ये भी हटा दिया। Replace the central anion X with cation M. तो बेसिकली जो एक्स माइनस बॉडी सेंटर पे था सेंट्रल, उसको हटा दिया और इसको बॉडी सेंटर पे प्लेस कर दिया। तो इन इंस्ट्रक्शंस के बाद मेरे को बस इतनी सी बात समझ में आई कि जो एम है cation, it is only present at body centre, है ना। ये जो राम कहानी है इसका सिर्फ ये निष्कर्ष निकल के आया है और एक्स जो है वो प्रेजेंट है face center पे। बस इतनी सी बात बोलने के लिए इतना कॉम्प्लिकेट किया है क्वेश्चन को, राइट। तो अगर मैं एम की बात करूं तो एम की वैल्यू तो 1 है और फेस सेंटर्स होते हैं 6, कंट्रीब्यूशन है 1/2, तो ये 3 है। अब आपसे सवाल में पूछा गया number of anions which is X, तो 3/1, तो answer is 3, right. Next question, If the unit cell of a mineral has CCP array of oxygen atoms with M fraction of octahedral holes occupied by aluminium and N fraction of tetrahedral holes occupied by magnesium. ठीक है, ये आपको अब डायरेक्टली नहीं पता चल रहा है, पर अगर आप ध्यान से देखें तो ये इनडायरेक्टली कुछ बताना चाह रहा है। O two minus F C C बना रहा है और ए एल प्लस थ्री कहीं तो बैठा है, Al plus three octahedral voids में बैठा है ना, तो octahedral voids में बैठा है, नंबर मेरे को नहीं पता अभी। और एम जी प्लस टू जो है वो tetrahedral voids में बैठा है, नंबर मेरे को नहीं पता। पर आप देखो एम जी, ए एल और ऑक्सीजन, ये हमने थोड़ी देर पहले डिस्कस किया था, एम जी, ए एल और ऑक्सीजन, तो ये basically half of octahedral voids में बैठता है और वन एट्थ ऑफ tetrahedral voids में बैठता है। अगर ये आपको पता होता तो आप डायरेक्टली वो क्वेश्चन में टिक कर देते, राइट। पर सपोज करो आपको नहीं पता, तो हम लोग लॉजिक से पूरा क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। भाई लॉजिक ये कहता है कि कोई भी आयनिक सॉलिड है वो तो न्यूट्रल होना चाहिए, राइट। तो अगर मैं ओ टू माइनस की बात करूँ तो O two minus F C C में चार है, तो टोटल नेगेटिव चार्ज हो गया एट, राइट। ये नेगेटिव चार्ज है, मेरे को पॉजिटिव चार्ज भी कितना चाहिए, एट चाहिए। अब भाई इन दोनों की मदद से आप कैसे बना लोगे एट, राइट। तो I think आपको ये सीधे सीधे दिख रहा होगा, ये प्लस टू कंट्रीब्यूट कर दे और ये प्लस सिक्स कंट्रीब्यूट कर दे, राइट। मतलब अगर ए एल प्लस थ्री किसी तरीके से इनका नंबर ए एल प्लस थ्री का नंबर अगर टू हो जाए और एम जी प्लस टू का नंबर वन हो जाए तो हम सॉल्व कर देंगे, राइट। अगर ये एफ सी सी है, मेरी बात ध्यान से सुनना, ये चार हैं, octahedral voids कितने थे, आठ थे, tetrahedral voids कितने, सॉरी octahedral voids चार थे, tetrahedral voids कितने थे, आठ थे। मेरे को एम जी प्लस टू कितने चाहिए, एक ही चाहिए, एक ही चाहिए मतलब वन एट्थ चाहिए। और ओ वी यहाँ पर मेरे को ओवरऑल दो चाहिए, यहाँ पर चार थे तो वन बाई टू, तो ये दो हो गए। तो बेसिकली मैं क्या कह सकता हूँ, ए एल प्लस थ्री का जो फ्रैक्शन है वो वन बाई टू है और एम जी प्लस टू का जो फ्रैक्शन है वो वन बाई एट है। तो one by two and one by eight is our answer, right. One by two and one by eight is our answer. आपने लॉजिकली भी पूरा तरीके से ये सॉल्व कर लिया, right. Just by using total positive charge is equal to total negative charge. Agreed? Next question. Atom X occupies the FCC lattice cells as well as alternate tetrahedral voids of the same lattice. The packing efficiency of the resultant solid is. भाई ये तो डायमंड की बात कर रहे हैं। डायमंड में हमने क्या बोला था, डायमंड में कार्बन ही एफसीसी पे बैठता है और कार्बन ही हाफ ऑफ टीवीज पे बैठता है, है ना। ये जो हाफ ऑफ टीवी है बेसिकली ऑल्टरनेट ही है। ऑल्टरनेट का मतलब क्या होता है वो भी समझ लो। आपको पता है एक जो बॉडी डायगोनल है, ये जो बॉडी डायगोनल है इस पे हमको दो टीवी मिलते हैं, है ना। तो इस पे प्रेजेंट है, इस, इस पे एब्सेंट है, है ना। दोनों में से एक जगह ही मिल रहा है, राइट। तो बेसिकली ये बात कर रहे हैं डायमंड की, और थोड़ी देर पहले मैंने आपको डिराइव करके दिखाया है डायमंड का packing fraction is actually thirty four percent, है ना। क्लोजेस्ट आंसर इज थर्टी फाइव, calculate करने पे एग्जैक्टली थर्टी फोर आंसर आता है, ठीक है। तो this was a direct question.
And this question is from 2021 JEE Advanced. तो वो पूछ रहा है आपसे packing efficiency, और आपको यहाँ पर जो दे रखा है सॉलिड वो थोड़ा सा यूनिक है, है ना। अब आप इस सॉलिड को देखिए तो यहाँ पर ये जो दोनों एटम्स है ये टच कर रहे हैं, अगर ये आर है ये भी आर है, तो कहना इससे A is to R, right. और अगर आप यहाँ पर देखें इसको तो ये है रूट थ्री है, है ना। और इस I am sorry this is not root three है, this is root two है, क्योंकि ये फेस डायगोनल है, है ना। ये फेस डायगोनल ऐसी है, यहाँ पर एक एटम, यहाँ पर एक एटम और बीच में एक और एटम, है ना। लेट अस से ये एटम, तो ये जो डिस्टेंस है this is root two A and root two A is actually equal to ये कैपिटल आर, ये कैपिटल आर और ये टू are, तो this is two R plus two R, right. आपको ये दोनों रिलेशन मिल गए। अब आपसे पूछी जा रही है packing efficiency. तो packing efficiency is actually the number of atoms of X into the volume of X. तो number of atoms of X कितने हैं, तो एक्स आप दिख रहा है एफ, fcc पे है, है ना। अगर मैं एक्स की बात करूं तो एक्स फेस सेंटर्स पे है, तो इसका नंबर कितना हो गया six into one by two which is three. और अगर मैं वाई की बात कर लूँ तो वाई कहाँ पर है, सिर्फ कॉर्नर्स में है, so that is eight into one by eight which is one. तो यहाँ से हमको क्या समझ में आया कि एक्स तीन हो गए, वाई वन हो गए। तो packing फ्रैक्शन क्या लिख लूँ एक्स के रिस्पेक्ट में, three into four by three pi R X का क्यूब प्लस ये तो एक ही एटम है वाई का, तो one into four by three pi R Y का cube divided by A cube, है ना। अब मैंने आर एक्स को क्या मान लिया है, आर एक्स को छोटा आर मान लिया है, आर वाई को कैपिटल आर मान लिया है। तो यहाँ से मेरे पास packing फ्रैक्शन आ जाएगा, packing fraction would be three into four by three pi छोटा आर का cube plus one into four by three pi capital R का क्यूब डिवाइडेड बाय ए। अब आप ए को देखो तो ए को तो आप क्या बोल सकते हो, टू आर का होल क्यूब, तो टू आर का होल क्यूब। तो आप बस दोनों को डिवाइड कर देंगे यहाँ से, तो ये हो गया four pi R cube divided by eight R cube plus four pi R cube divided by यहाँ का थ्री और यहाँ का एट, तो ये आ जाएगा twenty four capital R cube, है ना। तो ये तो वैल्यू आ गई पाई बाय सिक्स, और ये वैल्यू आ जाती है Pi by two R by R. और ये आर बाई आर की वैल्यू मैं कैसे निकालूं? तो मेरे को ये दोनों रिलेशन दे रखे हैं, अगर मैं दोनों को डिवाइड कर दूं तो मेरे को क्या मिल जाएगा, दिस डिवाइडेड बाय दिस कर रहा हूं, है ना, तो root two by one is actually equal to R plus R by R. तो यहाँ से आपको आर बाई आर की वैल्यू मिल गई रूट टू माइनस वन। इसको यहाँ सब्सटीट्यूट कर दूंगा, राइट। तो ये pi by two into root two minus one का क्यूब प्लस पाई बाई सिक्स, ठीक है। सो आई होप आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं and on calculation we will get point six three as the answer, right. इस क्वेश्चन का आंसर आता है अप्रॉक्सीमेटली 63% जो है इसकी packing efficiency. ओके, तो दैट्स ऑल फॉर टुडे। आज हमने बात करी सारे टाइप के आयनिक सॉलिड्स की, सारी चीज़ें हमने उसमें डिस्कशन किया, like Z, cordination number, packing efficiency, density, everything, and we also discussed about diamond. ठीक है, diamond is very important, actually it is very important. Okay, तो will meet soon, stay tuned.